बच्चों, आज के संस्कृत की कक्षा में सभी का स्वागत है और आज हम लोग नवमा पाठ अहमपि विद्यालयं गमिष्यामि अभ्यास पुस्तिका में पूरा करेंगे। तो सभी बच्चे अपनी अभ्यास पुस्तिका निकाल लेंगे और उसमें निकालेंगे नवमः पाठ अहमपि विद्यालयं गमिष्यामि। मैं भी विद्यालय जाऊंगी या जाऊंगा, दोनों के लिए ही इसका प्रयोग होगा। तो सभी बच्चे अभ्यास पुस्तिका में निकालेंगे नौवां पाठ और ये है पेज नंबर थर्टी थ्री पर तैंतीस नंबर पेज नंबर पे दिया हुआ है। और इसमें जो सबसे पहला प्रश्न दिया हुआ है वह है पदानाम विभक्तिम वचनम लिंगम च लिखत। पदों का विभक्ति, वचन और लिंग लिखो। तो इसमें जो है सबसे पहले यहाँ पे हम लोग प्रश्न क में जो पद दिया हुआ है वह है मालिन्याः। तो इसमें हम लोग को विभक्ति, वचन और लिंग लिखना है कि इसमें कौन सी विभक्ति है, कौन सा वचन है और कौन सा लिंग है। इसी तरह से सभी पदों को करना है। तो सबसे पहले हम लोग उत्तर एक यहाँ पर लिखेंगे, उत्तर एक, और इसमें जो पहला है विभक्ति है, विभक्ति जो खाली जगह में लिखना है विभक्ति, और दूसरा वचनम, कौन सा वचन है, और लिंगम, कौन सा लिंग है, तो ये इसमें भरना है। तो यहाँ पे हम लोग मालिन्याह का लिखेंगे पहले क में। तो मालिन्याह जो है वो मालिनी इकारांत स्त्रीलिंग ये पद है और इसमें षष्ठी विभक्ति है और एक वचन क षष्ठी वचन में एक वचनम लिखेंगे, एक वचनम, और लिंगम में स्त्रीलिंगम, तो यहाँ पर स्त्रीलिंगम हो जाएगा। और अब है ख में, ख में पद दिया हुआ है अध्ययनस्य, अध्ययन, तो अध्ययन यहाँ पे षष्ठी विभक्ति है, अस्य उच्चारण है यहाँ पे, तो इसमें भी षष्ठी विभक्ति है, एक वचन है, एक वचनम, और ये पुल्लिंगम, पुल्लिंगम और विद्यालयम, विद्यालयम जो है यहाँ पे विद्यालयम द्वितीय विभक्ति में आता है और ये एक वचन में आता है, द्वितीय एक वचनम और ये जो है पुल्लिंग में आएगा। और यहाँ पर अब हम लोग अगला पद देखेंगे सुतायई। सुता कहते हैं पुत्री को, और यहाँ पे सुतायई पुत्री के लिए, तो के लिए अर्थ में यहाँ पे चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग हुआ है, सुतायई। और ये जो है वो एक वचनम है, वचन में एक वचनम और स्त्रीलिंगम, यहाँ पर स्त्रीलिंगम हो जाएगा, स्त्रीलिंगम। और अब इसके बाद है पुस्तकानी। पुस्तकानी जो है वो नपुंसक लिंग शब्द है, पुस्तकम पुस्तके पुस्तकानी, और इसमें जो है बहुवचन का प्रयोग है। और नपुंसक लिंग शब्दों में प्रथमा और द्वितीया एक जैसा होता है, तो यहाँ पे प्रथमा और द्वितीया दोनों में ही इसका प्रयोग होता है बहुवचन में। तो यहाँ प्रथमा और द्वितीया दोनों में से कोई भी एक इसका उत्तर हो सकता है। तो यहाँ पे बहुवचनम, पुस्तकानी बहुवचनम है और नपुंसक लिंग शब्द है, नपुंसक लिंगम। और अब है यहाँ पे दर्शनया, ये दर्शना नाम है, ये दर्शना स्त्रीलिंग का, तो यहाँ पे दर्शनया जो है वो तृतीया विभक्ति में, जैसे बालिका से बालिकया और दर्शना से यहाँ पे दर्शनया शब्द है, तो इसमें तृतीया विभक्ति है, तृतीया विभक्ति है। और एक वचनम स्त्रीलिंगम, एक वचनम स्त्रीलिंगम, तो यहाँ पे स्त्रीलिंगम का प्रयोग है। और अब है यहाँ पे अधिकाराः, तो अधिकाराः बहुवचन है, तो यहाँ पर अधिकाराः में प्रथमा विभक्ति में ये बहुवचन में आएगा पुल्लिंग में, यहाँ पे पुल्लिंगम। और अब है यहाँ पे काले, काल में यहाँ पे काले समय में इसका अर्थ है काल में, तो यहाँ पे सप्तमी विभक्ति का प्रयोग है, सप्तमी विभक्ति आ जाएगी। और एक वचनम, एक वचन में और पुल्लिंग में, तो इस तरह से यहाँ पे यहाँ पे पुल्लिंगम इसका प्रयोग हुआ। और अब यहाँ पे जो दूसरा प्रश्न दिया हुआ है, दूसरे प्रश्न में लिखा है कि क्रियापदानाम लकारम पुरुषम वचनम च लिखत। लकार, पुरुष और वचन लिखना है और क्रियापदों के लकार, पुरुष, वचन लिखने के लिए यहाँ पे जो है लिखा हुआ है और खाली जगह बना हुआ है, उसी में उसको भरना है। तो इसको लिखने के बाद सभी बच्चे ये हम लोग दूसरा प्रश्न करेंगे और दूसरे प्रश्न में हम लोग लकार, पुरुष और वचन लिखेंगे। तो इसमें सबसे पहले हम लोग प्रश्न संख्या बदलते हैं। प्रश्न संख्या दो है ये, जो हम लोग करने जा रहे हैं अभी। और इसमें जो है सबसे पहले हम लोग को लिखना है, इसमें लकारः पुरुषः वचनम। लकारः पुरुषः किस पुरुष का है और वचनम, और किस वचन का है, <clears throat> किस वचन का है। तो इसमें जो है क में जो पहला पद दिया है वह है जानासी। जानासी मतलब जानते हो, तो ये मध्यम पुरुष एक वचन में आता है और लट लकार में। तो यहाँ पे लकार इसमें लट लकार हो जाएगा, लट लकार और ये मध्यम पुरुष हो जाएगा और वचनम में एक वचनम, एक वचनम हो जाएगा। और अब है यहाँ पे दूसरा करिष्यति। करिष्यति मतलब होता है करेगा। तो यहाँ पे ये लिट लकार का प्रयोग होता है भविष्यत काल के लिए, जिसे प्रयोग करते हैं लिट लकार। और करिष्यति ये प्रथम पुरुष एक वचन में आएगा। तो यहाँ पे लिट लकार हो गया, लिट लकार और प्रथम पुरुष हो जाएगा और एक वचनम, प्रथम पुरुष का एक वचन का ये रूप है। और अब है यहाँ पे ग प्रचलित। प्रचलित यानी कि यहाँ पे विधिलिंग लकार का प्रयोग है और इसमें जो है प्रथमा प्रथम पुरुष और एक वचन का है प्रचलित। विधिलिंग लकार, विधिलिंग लकार है और प्रचलित जो है वो प्रथम पुरुष का है, ये प्रथम पुरुष का है और एक वचनम है, तो इसमें हम लोग एक वचनम यहाँ लिखेंगे। और अब जो घ में दिया हुआ है शब्द करोमि, क्री धातु से है, यहाँ पर क्री धातु में लट लकार के उत्तम पुरुष में बनता है। लट लकार उत्तम पुरुष, उत्तम पुरुष एक वचनम, एक वचनम यहाँ पर एक वचनम ये रूप इसका बनेगा उत्तम पुरुष में और लट लकार में। अब है आनेश्यामी। आनेश्यामी में ये नी धातु से बना है और ये आनेश्यामी लिट लकार का है जो भविष्यत काल के लिए प्रयोग किया जाता है काल, और इसमें भी उत्तम पुरुष है और एक वचन है। आनेश्यामी लिट लकार, लिट लकारः उत्तम पुरुषः और एक वचनम, तो एक वचनम का ये रूप बना है आनेश्यामी। और अब है च प्राप्स्यन्ति, उच्चारण से ही पता चल रहा है ये बहुवचन है प्राप्स्यन्ति। और यहाँ पे प्र उपसर्ग है, आप मूल धातु है, और यहाँ पे भी लिट लकार का प्रयोग है, लिट लकारः और प्रथम पुरुष है, उसमें उत्तम पुरुष था, यहाँ पे प्रथम पुरुष एक वचनम, यहाँ पे प्राप्स्यन्ति बहुवचनम है, बहुवचनम। तो इस तरह से यहाँ पे हम लोगों ने क्रियापदों के लकार, पुरुष और वचन को देखा, समझा। और अब हम लोग बढ़ते हैं तीसरे प्रश्न की ओर। और तीसरे प्रश्न में यहाँ पर दिया हुआ है कि संयोग युतानि पदानि, संयोग युतानि मतलब जो जुड़े हुए शब्द हैं, जो दो शब्द जुड़ जुड़े हुए हैं, जिनका वर्ण संयोग हुआ है, ऐसे पदानि मतलब पदों को पृथक कुरुत अलग करो। तो संयोग युक्त पदों को अलग करो। तो यहाँ पे आ, कई शब्द दिए हुए हैं और इसमें जो है पहला क का दिया हुआ है, इसमें द्वारम उद्घाटयति, द्वारमुद्घाटयति ये पद बना हुआ है। तो इसको पूरा करने के बाद हम लोग तीसरे प्रश्न को करेंगे और उसमें जो है हम लोग पदों को अलग करेंगे। तो यहाँ पर हम लोग प्रश्न संख्या तीन डालेंगे, उत्तर संख्या तीन।
और तीसरे के क में यहाँ पे दिया हुआ है द्वारम उद्घाटयति, तो द्वारम उद्घाटयति होगा, दरवाज़ा खोलना। तो द्वारम, द्वार कहते हैं दरवाजे को, तो द्वारम को अलग करेंगे और उद्घाटयति यानी कि खोलना। तो इस तरह से यहाँ पे, और ये प्लस के निशान को धन का निशान कहते हैं, धन। और अब है यहाँ पे दूसरा परमेशा, परम एषा, परमेशा, परम एषा। इसमें म और उ मिलकर मुँह बन गया है, द्वार मुद्घाटयति। और अब यहाँ पे म और ए मिलकर परमेशा बन गया है, म और ए मिलकर मे हो गया है, परमेशा पद बन गया है। और ग में है अहमेतस्यै, इसमें अहम, अहम एतस्यै, अहम एतस्यै। और अब है यहाँ पर अहम यानी मैं, एतस्यै। और धन मानेष्यामि, इसमें घ में दिया हुआ है धन मानेष्यामि, धनम आनेष्यामि, धन लाऊँगा या लाऊँगी, आनेष्यामि। तो यहाँ पे हम लोग अलग करेंगे, धन, धनम आनेष्यामि, लिट लकार का यहाँ पे प्रयोग है। और धनम का म और आ, धन मानेष्यामि बन जाएगा। यहाँ पे ये म और ये आ मिलकर माँ बन जाएगा और उच्चारण हो जाएगा धन मानेष्यामि। जब इसे हम संयोग करेंगे, जब दोनों पदों को जोड़ेंगे तो बन जाएगा धन मानेष्यामि। और अब यहाँ पे पांचवा है शिक्षामेव, शिक्षामेव, तो शिक्षाम, शिक्षाम एव, शिक्षामेव बन जाएगा। इसमें भी म और ए जोड़कर में हो जाएगा। और अब है इसमें अंतिम, अंतिम यहाँ पे दिया हुआ है सर्वमेव, सर्वमेव में सर्वम एव, सर्वम और एव, तो सर्वम में म का म और ये ए दोनों मिलकर में बन जाएगा, सर्वमेव हो जाएगा। और इसके बाद जो दिया हुआ है प्रश्न वह है संधि विच्छेदान, संधि विच्छेदान पूरयत, संधि विच्छेद पूरे करो। तो यहाँ पे संधि विच्छेद करना है, यानी कि इसमें एक जगह खाली है और एक जगह इसका संधि विच्छेद का पद लिखा हुआ है, तो इसको जो है पूरा करना है। तो हम यहाँ पर दोनों ही लिखेंगे और जो खाली जगह में भरना है उसे खाली जगह में भरा जाएगा। तो अब हम लोग शुरू करते हैं उत्तर चार, और उत्तर चार में सबसे पहला दिया हुआ है विद्यालयम। यहाँ पर सबसे पहला विद्यालयम दिया हुआ है और संधि का अर्थ होता है जोड़ना और विच्छेद का अर्थ होता है अलग करना। तो यहाँ पर विद्यालयम में विद्या और आलयम ये दो पदों को अलग किया जाएगा। यहाँ पे उत्तर चार के क में विद्या आलयम, तो आलयम ये खाली जगह में लिखा जाएगा। विद्या का आलय विद्यालय, और विद्यालयम यहाँ पे द्वितीय विभक्ति का प्रयोग है एक वचन का, तो विद्यालयम हो गया है। और अब यहाँ पे ख हम लोग देखेंगे, ख में है इत युक्त्वा। इत युक्त्वा में इति उक्त्वा, उक्त्वा मतलब कहकर यहाँ पे, और इति मतलब इस प्रकार का, इति उक्त्वा। और अब है यहाँ पे ग अद्यैवास्याः, अद्यैवास्याः यानी कि अद्यैव अस्याः, आज ही, अद्यैव का अर्थ होता है आज ही, अद्यैव अस्याः। और अब है यहाँ पे घ इत्यादिकम, इत्यादिकम में इति आदिकम, इति आदिकम, इति आदिकम। और अब है अंगा में यदनुसारम, यहाँ पे यत अनुसारम, यत अनुसारम, यदनुसारम। और यहाँ पे जो है हम लोग त जो है ये त और अ जब इनको संधि किया जाता है तो त का द हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे व्यंजन है, स्वर नहीं है, और ये त है, त की जगह पे द हो जाएगा, तो यद अनुसारम बन जाएगा। और इसके बाद है नवोत्तर, नव धन उत्तर, और यहाँ पे च के बाद छ वाला दिया हुआ है। छ में दिया है पुस्तकान्यादिनी। पुस्तकान्यादिनी यानी पुस्तकानि आदिनी। पुस्तकानि, यहाँ पे ई का यह हो जाता है, पुस्तकानि आदिनी, जैसे इत्यादि आदिनी। और ज है मौलिकाधिकारस्य। मौलिकाधिकारस्य, यहाँ पे मौलिक अधिकारस्य, तो ज में आ जाएगा मौलिक अधिकारस्य। मौलिक अधिकारस्य क और अ मिलकर का हो जाएगा, मौलिकाधिकारस्य बन जाएगा। और अब इसके बाद यहाँ पे पूछा गया है पांचवें प्रश्न को हम लोग करेंगे। और पांचवें प्रश्न में ये पूछा गया है एक पदेन उत्तरत, एक पद में उत्तर दें। तो इसमें जो है वो एक पद में उत्तर देना है। और क में पूछा गया है कि बालिका कति वर्ष देशिया आसीत। बालिका यानी जो लड़की काम करने के लिए आई थी वह कति मतलब कितने वर्ष की थी। तो जैसा कि पाठ में वर्णन आया है अष्ट वर्ष देशिया, वो आठ वर्ष की थी। तो यहाँ पे हम लोग अब पांचवें प्रश्न के पहले प्रश्न को देखेंगे, प्रश्न संख्या पाँच, और उसमें हम लोग एक पद में उत्तर देना है उसका। तो इसमें जो है पहला है बालिका कति वर्ष देशिया आसीत। तो ये है प्रश्न उत्तर संख्या पाँच और इसका क हम लोग लिखेंगे। तो इसमें केवल लिखना है अष्ट वर्ष, अष्ट वर्ष देशिया, आठ वर्ष की। और अब है यहाँ पे ख, बालिका कस्य संपूर्णम कार्यम करोति स्म। लड़की किसका पूरा कार्य करती थी। तो यहाँ पे एकस्य गृहस्य, एक घर का, तो एकस्य गृहस्य एक घर का पूरा काम करती थी। और अब है यहाँ पे ग, दर्शनायाः पतिः कीदृशः अस्ति। दर्शनायाः पतिः कीदृशः अस्ति, दर्शना का पति कैसा था, यानी कि वो उसकी दशा कैसी थी। तो दर्शना का पति जो है वो बीमार था, उसके लिए रुग्णः शब्द आया है। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे रुग्णः। रुग्णः का अर्थ होता है बीमार।
और अब यहाँ पे घ वाला जो प्रश्न दिया है, इसमें लिखा है कि केन शिक्षाया मौलिकाधिकार से घोषणा कृता। केन मतलब किसके द्वारा, किसने, किसके द्वारा, शिक्षायाः शिक्षा का मौलिकाधिकार से शिक्षा के मौलिक अधिकार की घोषणा कृता मतलब घोषणा की गई। तो यहाँ पे सरकार द्वारा घोषणा की गई थी, तो उसके लिए सर्वकार शब्द का प्रयोग होगा, सर्वकारेण। केन यहाँ पे पूछा गया है कि केन शिक्षाया, तो सर्वकारेण तृतीया विभक्ति का प्रयोग है यहाँ पे, सर्वकारेण अर्थात सरकार के द्वारा यह घोषणा की गई थी। और अब है यहाँ पे अंग वाला है कि दर्शना सर्वस्मिन दिने कति गृहाणाम कार्यम करोति। दर्शना सभी दिन, कति गृहाणाम कितने घरों का कार्यम करोति काम करती है। तो यहाँ पे वो प्रतिदिन जो है वो पंच षड गृहाणाम पाँच छः घरों का काम करती है, पंच षड गृहाणाम। यहाँ पे केवल संख्या पूछा गया है तो पंच षड लिखने से भी उत्तर बन जाएगा। और अब है हम लोग यहाँ पे करेंगे प्रश्न छः, पूर्ण वाक्यन उत्तरत, पूरे वाक्य में उत्तर दें। तो यहाँ पे पहला पूछा है क में कि का आगंतारम सूचयति। का मतलब कौन, यहाँ पे का का प्रयोग स्त्रीलिंग में होता है। आगंतारम मतलब आने वाले की, सूचयति मतलब सूचना देती है। तो हमें घर में आने वाले की सूचना घर में लगी घंटी से मिलता है और उसे घंटिका कहते हैं। तो घर के लिए गृह शब्द का प्रयोग होगा और बाकी जो है वो घंटी के लिए घंटिका पद का प्रयोग किया जाएगा। तो अब हम लोग यहाँ पे पूर्ण वाक्यन उत्तरत का लिखेंगे, पूर्ण वाक्यन उत्तरत। और इसमें जो है हम लोग उत्तर संख्या छः है ये, और इसमें पहले का उत्तर का की जगह पे हो जाएगा गृह घंटिका आगंतारम सूचयति, गृह घंटिका आगंतारम सूचयति, आने वाले की आगंतारम।
और अब है यहाँ पे प्रश्न यहाँ पे छः के ख में ये कहा गया है कि शिक्षा केशाम मौलिकाधिकार, शिक्षा किसका मौलिक अधिकार है? तो यहाँ पे शिक्षा जो है वो सर्वेषां बालकानाम और सर्वासाम बालिकानाम मौलिक अधिकार। शिक्षा, यहाँ पे शिक्षा सर्वेषां सर्वेषां बालकानाम और सर्वासाम बालिकानाम बालिकानाम मौलिक, सर्वासाम बालिकानाम मौलिकाधिकार, मौलिक अधिकार है, मौलिकाधिकार। और अब यहाँ पे हम लोग ग का उत्तर देखते हैं, प्रश्न में क्या पूछा है। तो प्रश्न में पूछा है कि सर्वकारेण, सरकार के द्वारा कस्मिन वर्षे, किस वर्ष में शिक्षा या किस वर्ष में शिक्षायाः मौलिकाधिकारस्य घोषणा कृता, शिक्षा के मौलिक अधिकार की घोषणा की गई। कृता मतलब की गई। तो यहाँ पे जैसा कि पाठ में आया है वर्णन कि सर्वकारेण नवोत्तर, सर्वकारेण नवोत्तर, यहाँ पे नवोत्तर के बाद लिखना है द्विसहस्रतमे वर्षे, द्विसहस्रतमे वर्षे, द्विसहस्रतमे वर्षे शिक्षायाः शिक्षायाः मौलिकाधिकारस्य घोषणा कृता, मौलिकाधिकारस्य घोषणा कृता, मौलिक अधिकार की घोषणा की गई नवोत्तर द्विसहस्रतमे वर्षे। और अब यहाँ पे घ वाला प्रश्न दिया है कि सर्वकार्यम विद्यालयम, सरकारी विद्यालय में प्राप्य बालाः किम किम प्राप्नुवन्ति? यहाँ पे सरकारी विद्यालय में जाने वाले बच्चे क्या क्या प्राप्त करते हैं? तो यहाँ पे घ में कई वस्तुओं के नाम हैं जो बच्चों को दिया जाता है सरकारी विद्यालय में। तो यहाँ पे सर्वकार्यम विद्यालयम प्राप्य बालाः, सर्वकार्यम विद्यालयम प्राप्य बालाः। अब इसमें कई चीज़ें हैं, जैसे गणवेशम, यूनिफॉर्म जिसको बोलते हैं, पुस्तकानि, गणवेशम, पुस्तकानि, पुस्तक स्यूतम जिसमें कि पुस्तक और पुस्तिका रखी जाती है, बैग जिसको कहते हैं, पुस्तक स्यूतम, और उसके बाद है पादत्राणम, पादत्राणम और मध्याह्न भोजनम, मध्याह्न भोजनम, छात्रवृत्तिम, छात्रवृत्तिम इत्यादिकम, इत्यादिकम प्राप्नुवन्ति, प्राप्त करते हैं। तो इस तरह से ऐसे बालक और बालिकाएं ये सारी चीज़ें सरकारी विद्यालय में प्राप्त करते हैं। और अब यहाँ पे हम लोग करेंगे कि दर्शना बालिकायाः, दर्शना बालिकायाः प्रवेशं कुत्र कारयिष्यति। दर्शना बालिका का यानी कि अपनी बेटी का प्रवेशम कुत्र कारयिष्यति, कहाँ पर कराती है। तो यहाँ पे समीपस्थे विद्यालय, तो दर्शना बालिकायाः, बालिकायाः प्रवेशम समीपस्थे, समीप में स्थित यानी समीप के विद्यालये, समीपस्थे विद्यालये कारयिष्यति, कराएगी। यहाँ पे कारयिष्यति, तो कारयिष्यति कारयिष्यति यहाँ पे कराएगी। तो इस तरह से दर्शना बालिकायाः प्रवेशम समीपस्थे विद्यालये कारयिष्यति। तो यहाँ पर जो है ये सभी प्रश्नों में पूरे वाक्य में उत्तर दिया गया। और इसमें जो है पहले प्रश्न में पूछा गया था कि का आगंतारम सूचयति, कौन आने वाले की सूचना देता है, और दूसरे में शिक्षा केशाम मौलिकाधिकारः, और ग है सर्वकारेण कस्मिन् वर्षे शिक्षाया मौलिकाधिकारस्य घोषणा कृता घोषणा कृता। और घ है सर्वकार्यं विद्यालयं प्राप्य बाला किम किम प्राप्नुवन्ति। तो यहाँ पे ये सब नाम लिखे हुए हैं, ये सारी चीज़ें जो है बच्चे वहाँ से प्राप्त करते हैं। और पाँचवें में लिखा है दर्शना बालिकायाः प्रवेशम कुत्र कारयिष्यति, दर्शना लड़की का, बेटी का अपने प्रवेशम कहाँ पर कराएगी। तो दर्शना बालिकायाः प्रवेशम समीपस्थे विद्यालये कारयिष्यति। तो इस तरह से दर्शना जो है वो पास के विद्यालय में बालिका का प्रवेश कराएगी, उसका नाम जो है वो विद्यालय में लिखवाएगी। तो इस तरह से आज के इस वीडियो में हम लोग ये सभी प्रश्नों को किए यहाँ पे। और अगला जो प्रश्न है यहाँ पे संस्कृते अनुद्यताम, संस्कृत में अनुवाद करो। तो ये सभी वाक्य जो है वो पाठ में इसी तरह का वर्णन आया हुआ है और सभी बच्चे कोशिश करेंगे इसे अपने से करने की और पुनरावृत्ति में इसे कराया जाएगा। तो क है बालक एवं बालिकाएं विद्यालय जाएंगे, बालका बालिकाश्च विद्यालयं गमिष्यन्ति। तो यहाँ पे बहुवचन का प्रयोग है तो गमिष्यन्ति हो जाएगा। ख शिक्षा हमारा मौलिक अधिकार है, सरकारी विद्यालयों में शिक्षा निःशुल्क प्राप्त होती है। तो ये सारे जो है यहाँ पे वाक्य दिए हुए हैं। तो आज हम लोग इस वीडियो में इतना ही करेंगे और इसके बाद हम लोग अगले पाठ को करेंगे। धन्यवाद।